हेलो दोस्तों, the ultimate sports में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो दोस्तों, आकाश चोपड़ा जो कि पूर्व क्रिकेटर है, क्रिकेट एक्सपर्ट है और अभी एक यूट्यूबर भी है, उन्होंने IPL 2022 के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सलाह दी है। जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता ही होगा कि IPL 2022 में अब आठ नहीं बल्कि 10 टीमें खेलेंगी, दो नई टीमें ऐड होंगी। वो कौन सी टीमें हैं ये तो अभी नहीं पता, पर ये आकलन किया जा रहा है कि शायद अहमदाबाद एक टीम हो, क्योंकि अहमदाबाद में बहुत बड़ा स्टेडियम बनाया गया है। इसके अलावा और कौन सी टीम होगी ये नहीं पता, पर आकाश चोपड़ा ने एक सलाह दिया है। आकाश चोपड़ा ने बोला है कि जैसे अभी एक टीम में चार Foreign Players खिला सकते थे, 2022 से एक टीम में पाँच Foreign Players कर देने चाहिए। आकाश चोपड़ा ने बोला है कि IPL में दुनिया के सारे बेस्ट प्लेयर्स खेलते हैं, दुनिया में जो बेस्ट होता है वही IPL में खेलता है, जिसकी वजह से IPL की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। IPL जैसी क्रिकेट की क्वालिटी दुनिया में किसी भी लीग में नहीं होती है। IPL जितने बड़े IPL में जितने बड़े खिलाड़ी खेलते हैं वो पूरी दुनिया में नहीं खेलते हैं। IPL के सक्सेस का रीज़न है कि सारे बड़े-बड़े Foreign Players IPL में खेलते हैं। इसलिए अगर IPL में चार की जगह पाँच फॉरेन खिलाड़ी खेलेंगे तो क्वालिटी और इंक्रीज़ होगा, कॉम्पिटिटिवनेस और ज़्यादा इंक्रीज़ होगा और जो ऑडियंस है, जो दर्शक है, उनको और ज़्यादा मज़ा आएगा। ज़्यादा Foreign Players खेलने से विदेशों में रीच भी ज़्यादा बढ़ेगी IPL की। वैसे भी अभी बहुत ज़्यादा रीच है IPL की, पर और ज़्यादा बढ़ेगी विदेशों में। इसके अलावा आकाश चोपड़ा ने एक और बात बोली है, जैसे कि 10 टीमें होंगी 2022 से, तो इंडियन खिलाड़ियों की मात्रा भी इंक्रीज़ हो जाएगी, इंडियन खिलाड़ी भी इंक्रीज़ हो जाएंगे। पर दोस्तों इंडियन खिलाड़ी हर टीम में बेहतरीन नहीं है। कुछ कुछ टीम में बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन इंडियन खिलाड़ी है, पर सब टीमों में अच्छे इंडियन खिलाड़ी नहीं हैं। जब 2022 में दो टीमें एक्स्ट्रा हो जाएंगी तो हमें 14 और इंडियन खिलाड़ी चाहिए खेलने के लिए। 14 तो मैं मैच की बात कर रहा हूँ, बेंच में भी इंडियन खिलाड़ी अच्छे चाहिए। अगर IPL में खिलाड़ी अच्छे ना हो, जो इंडियन खिलाड़ी है वो अच्छे ना हो, तो IPL का जो कॉम्पिटिटिवनेस है, जो IPL की क्वालिटी है, वो थोड़ी कम हो सकती है, क्योंकि इतने ज़्यादा इंडियन खिलाड़ी लाओगे कहाँ से क्वालिटी वाले। मानता हूँ हमारे रणजी ट्रॉफी में, हमारे डोमेस्टिक में काफ़ी अच्छे अच्छे खिलाड़ी है, पर वो क्वालिटी नहीं है जो इंटरनेशनल प्लेयर वाली क्वालिटीज़ है। बहुत सारे खिलाड़ियों में है, उन्होंने परफॉर्म करके दिखाया है, पर आप हर टीम में देखेंगे इतने अच्छे खिलाड़ी नहीं हैं इंडियन। तो जब दो टीमें एक्स्ट्रा आएगी तो 14 नए इंडियन खिलाड़ी कहाँ से लाएंगे? तो इसलिए उन्होंने बोला है कि अब Foreign Players की जो संख्या है, फॉरेन, Foreign Players की जो लिमिट है वो पाँच-पाँच कर देनी चाहिए, ताकि जो क्वालिटी है वो IPL की बनी रहे। तो दोस्तों आकाश चोपड़ा के इस सजेशन पे आपका क्या विचार है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। ऐसे और वीडियोस लेके हम आते रहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। जय हिंद।